Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. आज हम एक नए चैप्टर जो स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is capital budgeting decision. देखिए, हमने लास्ट जो प्रीवियस जो जितने भी वीडियो लेक्चर में देखा था, हमने देखा था कैपिटल बजटिंग एस्टिमेशन। देखिए, याद रखना आप हमेशा कि हमारे जो यूनिट का जो नाम है, हमारे जो यूनिट का नाम है वो क्या है, capital budgeting. And capital budgeting को हम बोलते क्या हैं, बेसिकली कैपिटल बजटिंग किसको बोलते हैं, that is long term decisions, right. यानी कि लॉन्ग टर्म जो कंपनी जो डिसीजन लेती है, चाहे वो कोई मशीनरी या प्लांट खरीदने में हो, चाहे वो कोई बिल्डिंग खरीदने में हो, या और भी कोई भी डिसीजन जो कि लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव होते हैं, उसको बोलते हैं हम कैपिटल बजटिंग, राइट। एंड ये जो कैपिटल बजटिंग है ये मेनली जो है दो ब्रॉड कैटेगरी में डिवाइड हुआ है, जिसको बोलते हैं हम capital budgeting estimation and the second one is capital budgeting decision. पहले मैं एक बार ओवरव्यू दे देता हूँ, like whatever we have discussed, uh, so far in capital budgeting estimation. देखिए, कैपिटल बजटिंग एस्टिमेशन में हमने, हमने क्या देखा, हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, यानी वो हमने चैप्टर क्यों पढ़ा। हमने देखा कि अगर हम कोई भी मशीनरी या कोई प्लांट खरीदने जा रहे हैं तो उसकी इनिशियली हमारे पॉकेट से कितने पैसे जाएंगे और उसको खरीदने के बाद हमें उसमें एनुअली कितना, कितना कैश हमें जनरेट होगा, ठीक है। यानी कि हम जो मेनली जो देख रहे हैं, जो हिसाब किताब देख रहे हैं, वो देख रहे हैं cash inflow and cash outflow का, राइट। अब एस्टिमेशन करने के बाद ऑब्वियसली हमें डिसीजन तो लेना होगा, राइट। बिकॉज देखिए, कैपिटल बजटिंग जो डिसीजन होता है ना, वो मेनली आपकी जो है तीन चेन से होकर निकलता है। First one is that is called generating. Generating that means कितना कैश फ्लो हो रहा है, इनफ्लो आउटफ्लो कितना हो रहा है, उसके बाद उसे इवेल्युएट करो और उसके बाद फिर डिसीजन लो। इसके बाद हम डिसीजन लो। हमने ये देख लिया कि जनरेट कैसे करते हैं, यानी कि जैसे इनिशियल इनफ्लो देखा, सॉरी इनिशियल आउटफ्लो देखा, फिर सब्सिक्वेंट कैश इनफ्लो देखा, फिर टर्मिनल देखा हमने, और साथ साथ हमने इसकी इवैल्यूएशन भी देख ली, यानी उसकी मेजरमेंट कैसे होती है। अब अब हमें पढ़ना है कि हम उसको डिसीजन कैसे लें, यानी कि कोई मशीन अगर हम खरीद रहे हैं, चलिए मान लीजिए कि इनफ्लो ज़्यादा आ रहा है, ऑब्वियसली मशीनरी अगर हम नई मशीनरी खरीद रहे हैं तो उसका जो है रेवेन्यू ज़्यादा होगा, रेवेन्यू ज़्यादा होगा तो हमारा इनकम भी ज़्यादा होगी, यानी कि प्रॉफिट ज़्यादा होगा, प्रॉफिट ज़्यादा हुआ तो सब्सिक्वेंट कैश इनफ्लो जो ओवरऑल वो ज़्यादा होगा, तो कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा होगा। बट फिर भी हमें डिसीजन लेना पड़ेगा कि क्या ये जो हम जो मशीनरी परचेज कर रहे हैं क्या वो एफिशिएंट है या नहीं है, क्या वो इफेक्टिव है या नहीं है, ठीक है। लॉन्ग टर्म डिसीजन के पर, कहते हैं पर्सपेक्टिव से देखना है हमें। ऑलराइट, तो आज हम देखेंगे कैपिटल बजटिंग डिसीजन को किस तरह लेते हैं, राइट। देखिए जब जब भी हम कोई डिसीजन लेते हैं कैपिटल बजटिंग में, वो मेनली जो है दो टेक्निक्स पे डिपेंडेंट होता है। तो हम पढ़ने जा रहे हैं that is capital budgeting techniques, capital budgeting techniques. और ये जो टेक्निक्स है बेसिकली दो ब्रॉड कैटेगरी में डिवाइडेड है। एक तो है कुछ ट्रेडिशनल अप्रोच, ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल कह सकते हो या फिर इसको कह सकते हो लाइक नॉन डिस्काउंटेड। अभी तो आपको बता दूंगा मैं कि ये मतलब उसका मतलब क्या होता है, नॉन डिस्काउंटेड। फिर इसके बाद दूसरा आपका टेक्निक आती है, इसको बोलते हैं हम टाइम एडजस्टेड, टाइम एडजस्टेड, और इसको हम बोलते हैं discounted cash flows, discounted cash flows. देखिए अभी मैं सिर्फ दोनों को बेसिक डिफरेंस बता रहा हूँ, बाकी डीपली तो हम बाद में पढ़ेंगे ही। देखिए ट्रेडिशनल और या नॉन डिस्काउंटेड मतलब क्या होता है, दैट मीन्स काफ़ी पुराना मेथड है, यानी सिर्फ देखते हैं कितना इनफ्लो कितना आउटफ्लो, दैट्स इट, हमने वो कुछ देखना ही नहीं है, या प्रॉफिट के बेसिस पे डिसाइड कर लिया और कुछ नहीं लिया। यानी कि जो मान लीजिए, यानी कि हम जो पैसा लगा रहा है उसकी क्या एक्सपेक्टेशन है, हमें वो देख, उसको हमने इग्नोर ही कर दिया, या फ्यूचर में जो होने वाली जो रिस्क है, या कह सकते हैं जो इन्फ्लेशन रेट, हमने इसको इग्नोर कर दिया, ठीक है। तो जो डिस्काउंटेड जो फैक्टर होता है ना, यानी कि जैसे लिखा हुआ है नॉन डिस्काउंटेड या डिस्काउंटेड कैश फ्लो, इसका मतलब क्या है, डिस्काउंटेड कैश फ्लो का मतलब क्या होता है, that means all the cash flows which are basically impacting और you can say which are basically generating after taking all the effects of the risk, inflation as well as the expected rate of return of the investors, right? That is called discounted cash flows. जैसे कोई आपसे बोलते हैं कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल, तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब क्या होता है, जैसे कंपनी की कॉस्ट क्या है। जैसे मान लीजिए अगर आप इक्विटी शेयर होल्डर हो तो कंपनी, आप कंपनी के लिए वो कॉस्ट क्या बनेगी, हर साल कंपनी क्या देगी आपको, डिविडेंड। तो वो क्या हो गया, कॉस्ट ऑफ कैपिटल या कॉस्ट ऑफ डिविडेंड हो गया। ऐसे अगर मान लीजिए कंपनी, कंपनी का आपने डिबेंचर परचेस कर लिए तो कंपनी आपको क्या पे करेगी, इंटरेस्ट। तो क्या हुआ, कॉस्ट ऑफ डेट, ठीक है ना। तो इसी को बोलते हैं, यानी कि ये यानी कि जो डिस्काउंटेड फैक्टर है, यानी कि आपकी एक्सपेक्टेशन है। भाई मान लीजिए मैं किसी कंपनी का शेयर होल्डर हूँ, मैंने एक्सपेक्ट, मैं हर साल जो मान लीजिए मैं एक्सपेक्ट करता हूँ सपोज 15% पर एनम, तो ये मेरी एक्सपेक्टेशन है, ठीक है। तो दैट मीन्स कंपनी के लिए अगर वो डिविडेंड डिक्लेयर करना है तो कंपनी देखिए कि ओवरऑल आज के टाइम पे जो है सब इन्वेस्टर की एक्सपेक्टेशन क्या होगी और उसके अकॉर्डिंग हर साल जो डिविडेंड डिक्लेयर करता है कंपनी करती है, ठीक है। तो कुछ रेशो होता है, कुछ परसेंटेज होता है, उसके अकॉर्डिंग जो है वो डिस्काउंट सॉरी, अ, डिविडेंड डिक्लेयर होता है। तो अगर कंपनी को, अ, इन्वेस्टर की अगर एक्सपेक्टेशन को मीट करना है, उनको पहले पता होना चाहिए कि इन्वेस्टर्स की एक्सपेक्टेशन क्या है, चाहे वो 10% हो, चाहे 12% हो, चाहे 15% हो, तो वो क्या बनेगी, कॉस्ट ऑफ इक्विटी या कॉस्ट ऑफ डिविडेंड बोल सकते हो उसको आप। तो इसको बोलते हैं हम डिस्काउंटेड कैश फ्लोज, राइट, यानी कि एक्सपेक्टेशन ऑफ द इन्वेस्टर्स या फिर वो कैश फ्लोज जो कि आते हैं after taking all the impacts of the, uh, inflation, ठीक है ना। बिकॉज देखिए सीधी सी बात है, आज आप 1 लाख रुपीस चाहे बैंक में रखो, ठीक है, तो उसकी मनी वैल्यू जो है वो इंक्रीज होती रहती होती रहती है बाय द टाइम। बट वही कैश अगर आप घर पे रखोगे तो बाय द टाइम उसकी वैल्यू जो परचेसिंग पावर के अकॉर्डिंग वो कम होती रहती है, क्योंकि उसमें इन्फ्लेशन रेट वो ऐड ऑन हुआ ही नहीं है, ठीक है ना। तो ये फर्स्ट है आपका ट्रेडिशन है कि बहुत पुराना मेथड है, यानी कि इसमें कुछ नए की तरह बहुत सिंपल तरीके से बात की गई है। चलिए अब बात करते हैं कि इसमें आप जो है ट्रेडिशनल या फिर नॉन डिस्काउंट पे आप क्या-क्या पढ़ने जाओगे। देखिए अगर जब आप, अ, ट्रेडिशनल अप्रोच पढ़ोगे तो इसमें मेनली आप जो है दो मेथड पढ़ोगे। First one is called pay back period and the second one is that is average rate of return, and sometimes it also called accounting rate of return, accounting rate of return, दोनों एक ही बात है। तो इसमें हम दो हम मेथड पढ़ेंगे, और अगर यहाँ बात करें तो यहाँ पर हम जो है तीन मेथड पढ़ेंगे। First one is called net present value, second one is internal rate of return, and the third one is that is profitability index. तो मेनली हमें ये चार मेथड पढ़ने हैं। बस याद रखना कि ये दो मेथड हैं, ये आपकी नॉन डिस्काउंटेड मेथड है एंड ये जो तीन मेथड है आपके डिस्काउंटेड मेथड है आपकी। ऑलराइट, चलिए अब डिस्कस करते हैं इनको वन बाय वन। पहले बात करते हैं इसके पे बैक पीरियड की बात करते हैं कि पे बैक पीरियड होता क्या है। पहले बात करते हैं पे बैक पीरियड। देखिए काफ़ी सिंपल है। देखिए पे बैक पीरियड मतलब क्या होता है, that means, uh, in how many years, in how many years the project is basically, uh, generating the cash inflows equivalent to initial cash outflows. I repeat, in how many years the project, uh, generating cash inflows equivalent to initial cash outflows. जैसे कि, uh, मान लीजिए एग्जांपल लेते हैं, सपोज इनिशियल इन्वेस्टमेंट सपोज है, uh, 20,000, ये आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, राइट। एंड हर साल जो कैश जनरेट हो रहा है वो हो रहा है सपोज 5,000 हर साल, ये पर एनम के हिसाब से जनरेट हो रहा है। अब अगर मैं इसका पे बैक पीरियड निकालूं तो क्या बनेगा, इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितनी है 20,000 की, हर साल आपको कितना मिल रहा है 5,000, यानी कि जो, जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपने की थी आपको कितने साल में रिकवर हो जाएँगे, फोर इयर्स, फोर इयर्स में। तो देखिए सिंपल इसका फॉर्मूला बन गया, क्या बन गया, initial investment divided by annual cash inflows, that's it. ठीक है, तो पे बैक पीरियड क्या होता है, दैट मींस कि कितने ईयर्स में आपकी जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है वो कब तक रिकवर हो जाती है, that is called pay back period. अब जैसे अगर मैं सीधी सी बात है, मान लीजिए आपके पास दो प्रोजेक्ट हैं लाइक ए एंड बी, जब एक प्रोजेक्ट आपको सपोज 5 इयर्स में आपको रिकवर करके दे रहा है, बी प्रोजेक्ट आपको 4 इयर्स के, के दे रहा है, तो आप कौन से में इन्वेस्ट करोगे? सर हम तो बी में करेंगे ऑब्वियसली, क्योंकि ये आपको पैसा जल-, जल्दी रिकवर कर, कर, कहते हैं करके दे रहा है। ठीक है, सो दैट मीन्स ये एक ट्रेडिशनल मेथड है जहाँ पर एक उन्होंने बेसिक पैरामीटर दे रखा है कि हम पे बैक पीरियड के मेथड भी दे सकते हैं, कि हम कैपिटल बजट डिसीजन ले सकते हैं पे बैक, पे बैक पीरियड के अकॉर्डिंग। ऑलराइट, सो ईजी है, बट इसको थोड़ा मतलब इतना ईजी नहीं है, थोड़ा इसको हमें समझना पड़ेगा। देखिए अगर आपने ध्यान से देखा हो फॉर्मूले में, फॉर्मूले देखिए मैंने वर्ड क्या लिखा वहाँ पर, एनुअल कैश इनफ्लोज, जैसा हर साल आपको पाँच हज़ार रिकवर हो रहा है, ये ये मेनली आया कहाँ से? देखिए आपने प्रीवियस चैप्टर पढ़ा होगा कैपिटल बजटिंग एस्टिमेशन में, हर साल जो पैसा रिकवर होता है क्या उसको क्या बोलते हैं हम? सब्सिक्वेंट कैश इनफ्लोज, ये वही है सर। मतलब हमें पहले वही मतलब सेल्स निकालना होगा, उसमें से एक्सपेंडिचर माइनस करने होंगे, सो और फिर हमें प्रॉफिट निकालना होगा, फिर टैक्स माइनस करना होगा, फिर डेप्रिसिएशन एड बैक करना होगा, वही करो। जी हाँ, मैं वही कर रहा हूँ। तो इसका मतलब ये जो एनुअल कैश इनफ्लोज है ना, ये क्या है? Annual profit before, profit before depreciation after tax, right. So that means अगर आपको ये वैल्यू गिवन है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, बट नहीं गिवन है तो आपको तो निकालनी पड़ेगी, राइट। तो हमेशा देखना यहाँ पर पे बैक पीरियड में जो एनुअल कैश इनफ्लोज है वो क्या है, हर साल का आपको profit before depreciation after tax की वैल्यू लेनी है, ऑलराइट। चलिए अब इसका हम देखिए क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं।